पहला सवाल है, लड़कियां चुदवाने के लिए लड़कों को क्या इशारे देती है? इसका सही जवाब है नंबर एक, लड़कों को देखकर जोर जोर से सांसें लेती है। नंबर दो, लड़कों को देखकर खुद के होंठ चाटती है। नंबर तीन, अपने बालों के साथ खेलती है। नंबर चार, एक नज़र से घूरती रहती है और बात करने की कोशिश करती है, तो समझ जाना उसको ज़रूरत है आपके लंड की। सवाल नंबर दो, किस देश में लोग अपनी बीवी से ज़्यादा अपनी साली को चोदना पसंद करते हैं? इसका सही जवाब है भारत के लोग। सवाल नंबर तीन, कौन सी लड़कियां पूरी नंगी होकर चुदवाना पसंद करती है? इसका सही जवाब है शादीशुदा लड़कियां। सवाल नंबर चार, लंबी लड़कियों को किस तरह चोदने से उन्हें ज़्यादा मजा आता है? इसका सही जवाब है नीचे लेटाकर दोनों टांगों को ऊपर उठाकर चोदने से उन्हें ज़्यादा मजा आता है। सवाल नंबर पाँच, भाभी चुदवाने के लिए आपको कौन से इशारे करती है? इसका सही जवाब है आपसे रोमांटिक बातें करेगी, आपके हमेशा नज़दीक आने की कोशिश करेगी, ज़्यादा सांस लेने लग जाती है, आपने बालों के बारे में और अपनी खूबसूरती के बारे में सवाल करती है तो समझ जाना उसको भी आपके लंड की ज़्यादा ज़रूरत है। सवाल नंबर छः, जिन लड़कियों को चुदवाने से पहले दर्द होने का डर लगता है वो क्या करती है? इसका सही जवाब है उसकी चुत पर खुद ही थूक लगा लेती है। सवाल नंबर सात, कौन सी लड़कियां चुदवाने के बाद पेशाब कर देती है? इसका सही जवाब है जिनको चुदवाने में बहुत ज़्यादा मजा आया हो। सवाल नंबर आठ, कौन सी लड़कियां चुदवाते टाइम दोनों टांगों को चौड़ी कर लेती है? इसका सही जवाब है जिनको लंड पूरा अंदर तक लेना हो। सवाल नंबर नौ, लड़कियों की कौन सी चीज़ सहलाने से उनकी चुत से पानी निकल जाता है? इसका सही जवाब है उनके दोनों बोबे और चुत के ऊपर वाले दाने को सहलाने से। सवाल नंबर दस, किन लड़कियों की चुत भैंस की तरह ढीली हो जाती है? इसका सही जवाब है जो रोजाना दो से तीन बार चुदवाती हो। अगला सवाल है, जिस तरह चोदने से पहले लड़कों को अपना लंड खड़ा करना होता है उसी तरह लड़की के साथ क्या करने से चुदवाने के लिए तैयार हो जाती है? इसका सही जवाब है दोनों बोबे को पकड़कर दबाए, उनको मसले, कमर और पिछवाए पर हाथ लगाए, कुल्हे पर हाथ लगाकर सहलाने के बाद वो खुद ही बोलती है, ओ यार बस अब चोदना शुरू करो। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कमेंट सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.